अगर आप लोग harmonium पे गाने निकालते निकालते परेशान हो गए हो और कोई भी गाना harmonium पे खुद से नहीं निकाल पाते हो, दूसरे का नोटेशन देख करके तो गाने निकाल लेते हो, लेकिन जब खुद की बारी आती है तो आप लोग खुद से गाने नहीं निकाल पाते हो। अगर आप लोग अभी तक कोई भी गाना harmonium पे खुद से नहीं निकाल पाते हो तो प्लीज़ आप लोगों से रिक्वेस्ट है कि आज के इस वीडियो को कंप्लीट पूरा ज़रूर देख लेना। अगर आप लोग इस वीडियो को कंप्लीट पूरा देख लोगे तो मेरी गारंटी है कि आपको बहुत ज़्यादा फायदा होगा इस वीडियो से, क्योंकि आज के इस वीडियो में आप लोगों को गाने निकालने का एक ऐसा तरीका बताने वाला हूँ। अगर आप लोग इस तरीके से, जो तरीका मैं अभी आपको इस वीडियो में बताऊंगा, अगर आप लोग इस तरीके से किसी भी गाने को harmonium पे निकालते हो तो आप लोग हंड्रेड परसेंट कोई भी गाना होगा उस गाने को बड़ी ही आसान तरीके से खुद से harmonium पे निकाल लोगे। तो आओ वीडियो स्टार्ट करते हैं। अगर वीडियो अच्छा लगे तो प्लीज़ लाइक भी कर देना और कमेंट करके ज़रूर बताना। आप लोग कमेंट करके ज़रूर बताना कि आप लोगों को वीडियो कैसा लगा। और अगर अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ऑल पे ज़रूर प्रेस कर लेना। इससे फ़ायदा होगा जब मैं कोई दूसरा वीडियो डालूंगा तो आप तक सबसे पहले पहुँच जाएगा। और इस वीडियो को अपने दोस्तों के साथ शेयर भी कर देना। तो आप वीडियो स्टार्ट करते हैं। जैसे आपको harmonium पे कोई भी गाना निकालना है तो आप लोगों को ज़्यादा नहीं सोचना है, आप लोगों को सिर्फ एक काम करना है। काम क्या करना है, आओ मैं आप लोगों को इस वीडियो में बताता हूँ। सब जैसे मैं गाना लेता हूँ और आपको बताता हूँ। जैसे हम्म, चंदन सा बदन चंचल चितवन, जैसे ये गाना है। मान लो ये गाना आपको harmonium पे निकालना है। अब आप लोग इस गाने को कैसे निकालोगे? मैंने बहुत सारे लोगों को देखा है कि वो लोग क्या करते हैं, जैसे वो लोग कोई भी गाने को सुनते हैं तो सुनने के बाद उस गाने को तुरंत harmonium पे निकालना स्टार्ट कर देते हैं। कोई भी गाने को सुनेंगे उस गाने को तुरंत harmonium पे निकालना स्टार्ट कर देते हैं। पूरा गाना एक साथ निकालने की कोशिश करने लगते हैं, जिससे उनसे वो गाना नहीं निकलता है। तो आपको ऐसी गलती नहीं करनी है, क्योंकि आप अभी एक बिगनर हो तो आपसे पूरा गाना एक साथ में नहीं निकलेगा। आपको कैसे निकालना है, जिस प्रकार से मैं अभी आपको इस वीडियो में बताने जा रहा हूं, अगर आप लोग इस प्रकार से किसी भी गाने को निकालोगे तो मेरी गारंटी है कि आप लोग हंड्रेड परसेंट कोई भी गाना होगा उस गाने को बहुत ही आसान तरीके से harmonium पे निकाल लोगे। बस इस वीडियो को पूरा कंप्लीट जरूर देख लेना, वीडियो को काट काट करके मत देखना, मैं आप लोगों को पहले ही बता दे रहा हूँ। अगर आपको अच्छे तरीके से सीखना है तो वीडियो को पूरा जरूर देख लेना। आप जब भी कोई भी गाना निकालने चलो तो आपको पूरा गाना एक साथ में निकालना नहीं है। आपको क्या करना है, जैसे कोई भी गाना, जैसे मैंने अभी एक गाना गाया, कौन सा, चंदन सा बदन, जैसे ये गाना मैंने अभी गाया और मान लो आपको यही गाना निकालना है तो आप लोग क्या करिए, आप लोग इस गाने की जो प्रथम लाइन है, जो पहली लाइन है, उस लाइन के जितने अक्षर हैं उन अक्षरों को आप लोग अलग-अलग करके इन स्वरों पे ढूंढिए पहले कि उन अक्षर के स्वर कहाँ पे मिल रहे हैं। जैसे इस चीज़ को मैं आप लोगों को एक कॉपी पे लिख करके और harmonium पे लाइव बजा करके दिखाता हूँ। जैसे जैसे चंदन सा बदन। अब ये हमारी गाने की पूरी लाइन है, चंदन सा बदन। अब ये हमको हारमोनियम पे निकालना है, तो हम लोग क्या करेंगे, इस लाइन के जितने भी अक्षर हैं, चा, आधा ना, दा, ना, सा, बा, दा, ना, यानी कि इन अक्षरों को हम लोग अलग-अलग इन स्वरों पे ढूंढेंगे कि चा का स्वर कहाँ पे मिलेगा, आधा ना का स्वर कहाँ पे मिलेगा, दा का स्वर कहाँ पे मिलेगा, ना का स्वर कहाँ पे मिलेगा, सा का कहाँ पे मिलेगा, बा का कहाँ मिलेगा, दा ना। इन यानी कि इस लिरिक्स में जितने अक्षर हैं इन अक्षरों के जो स्वर हैं वो कहाँ पे इन बटनों पे मिलेंगे। अब इस चीज़ को कैसे ढूंढोगे, आओ हम आप लोगों को लाइव हारमोनियम पे बजा करके ढूंढ करके दिखाता हूँ कि एक अक्षर को हारमोनियम पे कैसे ढूंढा जाता है। तो प्लीज़ वीडियो को पूरा जरूर देखना, वीडियो को काटना मत। सबसे पहले हम ढूंढेंगे चा को, जो पहला अक्षर है चा। देखेंगे चा स्वर, चा शब्द, ये चा शब्द कहाँ से शुरू हो रहा है, इन स्वरों पे कहाँ पे मिल रहा है। जैसे हम इस गाने को आपको पहले काली से ढूंढ करके बता रहा हूँ सी हिसाब से। जैसे आ, अब हम गाने के पहले अक्षर को गाएंगे, जैसे चा। अब ये हमारा स्वर बन रहा है। अब इस स्वर को हम लोग इन बटनों पे ढूंढेंगे कि ये जो स्वर मैंने अपने गले से गाया है वो स्वर इन स्वरों पे कहाँ पे मिल रहा है। जहाँ पे मिल जाएगा वो गाना वहीं से शुरू हो रहा है और वहीं से बजेगा। जैसे हम लोग क्या करेंगे, हम लोग सी शार्प से पहली काली से इधर की तरफ ढूंढेंगे, क्योंकि आपको सुनने में ही पता चल रहा होगा कि इसके धुन है वो धुन ऊपर से ही स्टार्ट हो रही है। जैसे चा, अब ये कहाँ पे मिला, ये मिला पा पे, यानी कि इसकी जो गाने की शुरुआत हो रही है पा से शुरू हो रही है। और ये जो गाने का चा अक्षर है ये भी आपका पा पे मिला। जैसे आपको गाने का चा अक्षर मिल गया। अब किसकी बारी है, अब बारी है आधा ना और दा, यानी कि अंध। अगर हम चा को हटा देंगे तो हमारा क्या बनेगा, अंध। अब इसको हम लोग भी इसी प्रकार से ढूंढेंगे एक जगह पे रोक करके, जैसे चंदा। अब आपका ये जो चंद है यानी कि अंध, ये भी आपका पा पे ही मिल रहा है। देखना चंदा। अब, अब आपको इस गाने का इतना मिल गया चंद, ये, ये ढाई, ढाई अक्षर मिल गए। अब आपका बचा क्या, अब बचा आपका ना, ना। अब ना को भी इसी प्रकार से ढूंढेंगे, जैसे चंदन, आपका ना कहाँ पे मिला? ना मिला तीव्र माँ पे, यानी कि आपको पूरा चंदन मिल गया। ये इतना आपका गाने का चंदन जो ये शब्द है, ये चंदन आपका पूरा मिल गया। किन किन स्वरों पे मिला देखना। चंदन पा और माँ पे, ये दो अक्षरों पे आपका मिला चंदन। अब इसके बाद क्या है? इसके बाद है अब आपका बचा सा। अब सा को भी हम लोग इसी प्रकार से एक जगह पे रोकेंगे और इन बटनों पे मिलाएंगे, देखेंगे जो सा का स्वर है कहाँ पे मिल रहा है। जैसे चंदन सा, अब ये हमारा कहाँ पे मिल रहा है? गा पे। सा जो अक्षर है कहाँ पे मिल रहा है? गा पे। अब हमको चंदन और सा ये अक्षर मिल गए, देखना चंदन सा। अब आपका बचा क्या? अब आपका बचा ये बदन। इसको भी हम आप लोग इसी प्रकार से एक जगह पे रोक रोक करके इन बटनों पे मिलाएंगे, देखेंगे इसके स्वर कहाँ पे मिल रहे हैं। जैसे चंदन सा बदन बदन। अब ये धुन हमारी बन है, तो इसमें हम लोग क्या करेंगे, इसमें हम लोग जो बा अक्षर है बा को एक जगह पे रोकेंगे, देखेंगे जो बा अक्षर है कहाँ से शुरू हो रहा है इन बटनों पे। जैसे बा, अब ये कहाँ से शुरू हुआ? ये शुरू हुआ आपका रे से, यानी कि ये बा अक्षर है ये रे पे मिल रहा है। जब रे पे मिल रहा है तो रे से ही ये बजेगा। अब रे से बजेगा तो हम लोग रे से बदन यानी कि तीनों अक्षरों को ढूंढेंगे। जैसे चंदन सा बदन, चंदन सा बदन। अब हमको ये पूरी लाइन मिल गई। मैंने कैसे ढूंढा? मैंने पूरी लाइन को एक साथ में नहीं बजाया, मैंने हर एक अक्षर को अलग-अलग करके ढूंढा और हमको पूरी लाइन मिल गई। सबसे पहले तो आपको अच्छे से गाने को सुनना है। सुनने के बाद आपको गाने के लिरिक्स में जितने अक्षर हैं उन अक्षरों को हर एक अक्षर को अलग-अलग करके इन स्वरों पे मिलाना है, देखना है कि इस अक्षर का स्वर कहाँ पे मिल रहा है, इस अक्षर का ये स्वर कहाँ पे मिलेगा, इस अक्षर का ये स्वर कहाँ पे मिलेगा। अगर आप लोग इस प्रकार से किसी भी गाने को निकालते हो तो आप लोग बड़ी ही आसान तरीके से कोई भी गाना होगा उस गाने को harmonium पे निकाल लोगे। तो अगर वीडियो आप लोगों को अच्छा लगा तो प्लीज़ लाइक करो, कमेंट भी करो और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ऑल पे जरूर प्रेस कर लेना और इस वीडियो को अपने दोस्तों के साथ शेयर भी कर देना। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।